बच्चों से लेकर बजूर को तक सभी लोग दूद का सिवन करते हैं और करना भी चाहिए अगर आपको यह जानकारी नहीं है तो हम आपको बताएंगे कि आपको गाए या भैस किसके दूद में ज़ादा ताकत है गाय और भैस के दूद में क्या अंतर है, प्रोटीन के मामले में किसका दूद सबसे आगए है, कौन सा दूद सेहत के लिए बैस्ट है, ये सभी जान करें आज की इस रिपोर्ट में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए ये रिपोर्ट देखना आपके लिए बेहत जरूरी है, साथियों, दूद हमारी डेली डाइट का एक जरूरी हिसा है, पोशक तत्वों से भरपूर होने के कारण ये बच्चों और बड़ों सभी के लिए बेहत दूद में मुझूद केल्शेम और विटामिन डी हड्डियों को मजबूत बनाने में जरूरी भूमी का निबाते हैं, हाला कि लोग अक्सर इस बारे में उलजन में रहते हैं कि गाय का दूद बहतर है या भहस का, साथियों सबसे पहले तो हम आपको बताते हैं कि गाय और लोगों की पसंद अलग-अलग होती है, केंद्रे पशुपाले मंत्राले ने आंकडो के अनुसार जादा तर लोग गाय के दूद को पसंद करते हैं, इसका कारण यह है कि गाय का दूद हलका होता है और इसमें फैट की मातरा कम होती है, जिससे इसे पचाना और भी असान हो दोनों में प्रोटीन पाया जाता है हालागी बहस के दूद में प्रोटीन की मात्रा गाय के दूद की तुलना में जादा होती है गाय के दूद में पानी की मात्रा जादा होने के कारण ये पतला होता है जबकि बहस का दूद गाड़ा और मलाईदार होता है फैट की बात करें तो बैंस के दूद में गाय के दूद की तुलना में जादा फैट पाया जाता है। इसके अलावा बैंस के दूद में कैल्शियम, फासफोरस, मैगरिशयम और पोटेशियम जैसे न्यूट्रेंट्स का भी एक अच्छा सोर्स है, वहीं गाय का दूद विटामिन का एक समरद सोर्स है। रंग के मामले में गाय का दूद थोड़ा पीला सफेद होता है, जबकि बैंस का दूद मलाईदार सफेद होता है। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि आपकी सेहत के लिए किसका दूद बेस्ट है गाय और भैस दोनों का दूद पोशक तत्वों से भरपूर है दोनों ही प्रकार के दूद में प्रोटीन वसा कार्बोहईडरेट और कैल्शियम जैसे ज़रूरी पोशक तत्व पाये जाते हैं हालनकि इनकी मातरा में थोड़ा अंतर होता है उधारन के लिए 100 मिली लिटर गाय के दूद में लगवग 3.2 ग्राम प्रोटीन होता है तो भही बहस के दूद में 6.6 ग्राम वसा, 8.3 ग्राम कार्बोहईडरेट और 121 मिली ग्राम कैल्शियम पाय जाता है दोनों ही प्रकार के दूद में लेक्टोज भी होता है गाय के दूद में 4.28 ग्राम और बहस के दूद में 4.12 ग्राम साथ ही भहास के दूद में βीटा लेक्टोग्लोबिन और पोटेशियम की मातरा जादा होती है जो ब्लेड प्रेशर को कंट्रोल करने में आपकी मदद करती है इसके अलावा भहास के दूद में गाय के दूद की तुलना में कम कोलिस्टोल होता है जिससे हाई ब्लेड प्रेशर, किडिनी की समस्यां और मोटापे से पेडित लोगों के लिए एक बहतर विकल्प हो सकता है दूसरी और गाय के दूद में प्रोटीन, विटामिन और न्यूट्रेंस जादा पाए जाते हैं जो हड्डियों को मजबूत बनाने और हार्ट हेल्थ को दुरूस्त रखने में आपकी मदद कर सकते साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हूँ, काम के लगी हूँ तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम रखते हैं आपकी सेहत का ख्याल